भारत में लगभग साढ़े तीन करोड़ stray dogs हैं और इनकी संख्या हर दिन बढ़ती है और इन बढ़ती संख्याओं के साथ ये बहुत ही ऑब्वियस है कि इनके रोड एक्सीडेंट के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। हाय, मेरा नाम है अनिरुद्ध खुराना और आप देख रहे हैं बीटीटी यानी behind the tales, जहां हम बात करते हैं कहानियों के पीछे की कहानियों के बारे में। और आज हम बात करने वाले एक ऐसे शख्स के बारे में जिसने इस पूरे मुद्दे को, इस पूरे टॉपिक को अपने हाथ में लिया और एक बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव निकाला। shantanu naidu, 27 साल के ये इंजीनियर पुणे से बिलोंग करते हैं और इन्होंने इस पूरे stray dogs की सुरक्षा के लिए एक बहुत ही बड़ी और एक अनोखा इन्वेंशन किया। मैं आपसे पूछता हूं कि अगर आप stray dogs को बचाना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं? आप हम, हम क्या करते हैं? हम किसी stray डॉग को अपने घर पे पाल लेते हैं, हम किसी को दे देते हैं जो कि stray dogs को संभालते हैं, हम ऐसे छोटे-मोटे तरीकों से उनकी हेल्प, उनकी हेल्प करने की कोशिश करते हैं। लेकिन shantanu naidu ने क्या किया? shantanu naidu ने एक बहुत ही अनोखा रिफ्लेक्टिव कॉलर इन्वेंट किया जो कि हम डॉग्स को, stray dogs को जो हम पहनाते हैं और उनकी विजिबिलिटी बढ़ाते हैं। इन सब की शुरुआत अचानक से नहीं हुई। shantanu naidu बचपन से ही एक डॉग लवर रहे हैं और उन्होंने बचपन से बहुत डॉग्स को हेल्प करी है एनिमल वेलफेयर सोसाइटीज की मदद से। सिर्फ 24 साल की उम्र में उनके दिमाग में ये रिफ्लेक्टिव कॉलर का आइडिया पनपने लगा और उन्होंने मोटो पॉज की शुरुआत की। धीरे-धीरे आइडिया इतना बढ़ने लगा कि टाटा ग्रुप के चेयरमैन मिस्टर ratan tata को भी इस बात का पता चल गया। काम करते करते शांतनु और उसकी टीम को फाइनेंशियल प्रेशर्स आने लगे और उनकी और उनकी टीम ने डिसाइड किया कि अब उनको मदद की जरूरत है। तब जाकर शांतनु और उसकी टीम ने मिस्टर ratan tata के सामने अपने इस आइडिया को प्रेजेंट किया, जो कि खुद एक डॉग लवर है और बहुत सारे एनिमल वेलफेयर्स में डोनेट करते हैं। उनको ये आइडिया इतना अच्छा लगा कि उन्होंने निर्णय लिया कि वो इसको सपोर्ट करेंगे। और ये बात है 2015 की। पहले प्रोडक्शन कॉस्ट का 70% मिस्टर ratan tata संभालते थे और बाकी का 30% शांतनु और कुछ वॉलंटियर जो कि अलग-अलग एनजीओ के और ग्रुप्स के होते हैं वो संभालते थे। शांतनु का काम मिस्टर ratan tata को इतना अच्छा लगा, उनके आइडियाज, उनके डेडिकेशन, कि आज की डेट में शांतनु मिस्टर ratan tata का एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है और उनको स्टार्टअप इन्वेस्टमेंट में हेल्प करता है। शांतनु ने अपना एमबीए कंप्लीट किया है कॉर्नवेल से और उसके बाद उन्होंने टाटा ट्रस्ट के अंदर अपना इंटर्नशिप पूरा किया और वो कहते हैं कि उस दौरान उनको ratan tata जी से काफी कुछ सीखने को मिला। शांतनु ने मिस्टर ratan tata जी से क्या-क्या सीखा होगा वो हमें पता लग सकता है उनके इन्वेंशन यानी कि उनके कॉलर डिजाइन से। ये कॉलर डिजाइन शांतनु ने इस तरह बनाया कि रात में stray dogs की विजिबिलिटी बढ़ जाए। उस कॉलर में शांतनु ने इस्तेमाल किया है एक retro reflective fabric denim base के साथ, क्योंकि उस वक्त पे रिफ्लेक्टिव फैब्रिक बहुत ज्यादा महंगा था। इससे उसका कॉलर बनाने का खर्चा बहुत कम हो गया। अब पहला बैच रेडी होने के बाद शांतनु को लगा कि कुछ तो कम है, कुछ तो कमी है, कुछ करना पड़ेगा। तो फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऑरेंज मैश फैब्रिक का इस्तेमाल किया जो कि सिक्योरिटी जैकेट्स में यूज होता है। अब इसके बाद जो कॉलर डिजाइन जो कि दिन में तो विजिबल हुआ ही हुआ, रात में भी और अच्छे से विजिबल होने लगा।
मोटोपॉज आज की डेट में 1500 से भी ज्यादा कॉलर्स बनाता है हर महीने, और वो पहले से भी ज्यादा अच्छे बनने लगे। आज की डेट में वो वाटर और फंगस प्रूफ भी हैं, और शांतनु ने उसके अंदर एक बकलिंग मैकेनिज्म भी ऐड कर दिया। मोटोपॉज की लोकप्रियता इतनी ज्यादा बढ़ गई कि आज की डेट में उन्होंने 2700 से भी ज्यादा डॉग्स को कॉलर पहनाए हैं, दिल्ली, गोवा, बेंगलुरु, उत्तराखंड, आसाम, मुंबई और पुणे में। शांतनु ये कॉलर किसी को बेचते नहीं है, ये कॉलर फ्री ऑफ चार्ज है। शांतनु कहते हैं कि ये कॉलर बनाने का कॉस्ट बहुत ही कम है, स्टिचिंग कॉस्ट को ऐड करने के बाद भी ये 50 से ऊपर नहीं जाता। 2015 से लेकर अब तक इन्वेस्टमेंट की मदद से मोटोपॉज 11 से ज्यादा शहरों के अंदर पहुंच चुका है। उनको नेपाल और मलेशिया से भी ऑर्डर्स आने लगे। उनके पास stray dogs को हेल्प करने के लिए एक पूरी टीम है जिसमें सिर्फ महिलाएं काम करती हैं। और इतना ही नहीं, मोटोपॉज के कॉलर की मदद से काउज, बफेलोज, हॉर्सेस जैसे बड़े लाइव स्टॉक्स को भी बचाया जा सकता है। अब देखो भाई, मोटोपॉज इतना अच्छा काम कर रहा है तो हमारी भी तो कोई ड्यूटी बनती है ना एज अ नागरिक कि हम भी उसमें कुछ कंट्रीब्यूट करें, राइट? तो अब अगर आगे से आपको कोई भी स्ट्रे एनिमल दिख रहा हो तो उसकी जाके अपने तरीके से हेल्प कीजिए। और ऐसे काफी लोग हैं जो ऐसे हेल्प करते हैं, तो जो लोग ऐसे हेल्प करते हैं, आपने किस तरह हेल्प करी हमको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ आप लोग शेयर करिए ताकि ये एक अवेयरनेस बढ़े कि कैसे हम स्ट्रे एनिमल, stray dogs की हेल्प कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज हमको सब्सक्राइब करिए ताकि हम ऐसी ही इंटरेस्टिंग और मोटिवेटिंग वीडियोस और ज्यादा लाते रहें।